फीफा वर्ल्ड कप 2022 का फाइनल मैच काफी सुर्खियों मे रहा ये मैच अर्जंटीना और फ्रांस के बीच था जिसमें अर्जंटीना ने जीत हासिल कर ट्रॉफी अपने नाम कर ली इस बीच अर्जंटीना के दिगज फुटबॉल प्लेयर लियोनेल मैसी का ये वीडियो ल फोर ने भी पबलिश किया वहीं भारत के प्रमुक मीडिया संगठन जैसे की इंडिया टीवी, हिंदुस्तान टाइम्स, रिपब्लिक वर्ल्ड, टाइम्स नव, इंडियन एक्सप्रेस, एंडी टीवी, दे क्विंट हिंदी ने भी ये वीडियो मैसी की मा का बताते हुए तो क्या वाकई में मैच के बाद भाव खोकर मैसी को गले लगा रही ये महिला उनकी मा है? चानबीन करते हुए और्ट ने पाया कि ये दावा सरासर गलत है The Sun की इस रिपोर्ट में इस महिला की पहचान अर्जन्तीना की नेशनल फुटबॉल टीम की कोक अंतोनिया फर्यास के रूप में की गई है और तो और अर्जंटीना नेशनल टीम पर रिपोर्ट करने वाले रॉय नेमर और अर्जंटीना के स्पोर्ट्स न्यूज आउटलेट वार्ज की स्पोर्ट्स ने भी इस महिला को अर्जंटीना की राश्ट्रिय टीम की हेड कोक एंटोनिया फर्यास बताया है अंटोनिया फर्यास की Facebook profile चेप कने पर हमें उनकी कई तस्वीरे मिली उनकी इस तस्वीर में उनके हाथ पर बना ये टैटू साफ नजर आता है और यही टैटू वारल वीडियो में भी महिला के हाथ पर दिख रहा है यानि यह महिला मैसी की मा नहीं बलकि अर्जंटीना की नेशनल फुटबॉल टीम की कुक एंटोनिया फर्याज है